Good evening friends and my dear students, welcome to our channel. मैं Rajendra mandloi आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि क्लास 12th की एग्ज़ाम्स जो है वो 8 जून से 16 जून के बीच में होना है, तो हमें तैयारी में अच्छे से जुट जाना है और हमारे चैनल के माध्यम से घर बैठे आपको तैयारी करना है। आपको किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी हो तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है, ये वीडियो है रसायन शास्त्र कक्षा 12वीं मीन्स chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। इसी प्रकार के वीडियोस मैंने पहले भी प्रोवाइड किए हैं और उनको मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिया है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर क्लास 12th papers की प्लेलिस्ट में जाकर आप अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। जो भी पेपर्स आपके बचे हुए हों, चाहे वो आपका कोई सा भी सब्जेक्ट हो, चाहे राजनीति हो, है ना, चाहे इकोनॉमिक्स हो, मैथमेटिक्स हो, बायोलॉजी हो, जो भी सब्जेक्ट आपका है आप वहाँ जाकर अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। साथ ही हमारे इस वीडियो को, हमारे चैनल को आप शेयर करें ताकि अन्य स्टूडेंट्स भी इसका फ़ायदा ले सकें। ठीक है दोस्तों, चलिए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम 25 माफ़ कीजिएगा 20 नंबर के जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं उनको हम डिस्कस करेंगे और वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो प्रीवियस ईयर में फ्रिक्वेंटली पूछे गए हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए, किस यौगिक में 8:8 समन्वय पाया जाता है? तो 4 ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें CaCl option number C इसका आंसर सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, कोहरा एक कोलाइडी तंत्र का उदाहरण है, तो गैस में परिक्षिप्त द्रव्य, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर सही है। थर्ड क्वेश्चन है, कॉपर सल्फेट के घोल में KI डालने से बनता है, तो ये Cu2I2 + I2 बनता है, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, दमा के मरीजों के लिए श्वसन में प्रयुक्त गैस किसे जिसे ऑक्सीजन में मिलाते हैं, तो वो है HE। Question number 5 है, खाना बनाने के बर्तन में कौन सा पदार्थ नॉन स्टिक के रूप में प्रयुक्त होता है, तो वो होता है पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें तो क्वेश्चन नंबर 2 है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। किसी क्रिस्टल में उपस्थित धन आयन तथा ऋण आयन की त्रिज्याओं के अनुपात को कहते हैं, तो त्रिज्या अनुपात कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में कोलाइडी कणों की गति कहलाती है, तो विद्युत कण संचलन। क्वेश्चन नंबर 3 है, HgCl2 व KI का क्षारीय विलयन कहलाता है, तो इसको कहते हैं नेस्लर अभिकर्मक। और क्वेश्चन नंबर 4 है, विज्ञापनों के लिए अक्रिय गैस का सर्वाधिक उपयोग होता है, तो वो होता है NE। ठीक है दोस्तों। और क्वेश्चन नंबर 5 है, नायलॉन 6 को भी कहते हैं, तो इसको कहते हैं पेरलोन। क्या कहते हैं? पेरलोन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, एक बार और मैं आपको फिर से इसी बात को रिपीट करूंगा कि अभी तक आपने यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें और निश्चिंत होकर घर बैठे अपने हमारे इस चैनल के माध्यम से आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि हमारे इस चैनल के माध्यम से मॉडल क्वेश्चन पेपर और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही आपके लिए हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि एग्जाम पोस्टपोन होने के कारण हमारी जो तैयारी थी वो तैयारी की लिंक टूटी हुई है, हम इस बात को समझते हैं। तो प्रीवियस ईयर में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न, मतलब महत्वपूर्ण प्रश्नों को ही हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर देना है। जैसे अंतः केंद्रित घनी सेल का एक उदाहरण है तो वो है CaCl2, 2 लिखा हुआ है ना। दहली ऊर्जा एवं सक्रिय ऊर्जा में क्या संबंध है, तो इसका आंसर मैं अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा, नेक्स्ट स्लाइड पर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलें। वात्य भट्टी से प्राप्त Cu2S तथा FeS का मिश्रण कहलाता है, तो उसको कहते हैं मैट, M, ठीक है, ये मैट लिखा हुआ है। अब क्वेश्चन नंबर 2 का जो आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ, वो है सक्रिय ऊर्जा बराबर दहली ऊर्जा माइनस अणुओं की आद्य अवस्था में ऊर्जा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 की ओर चले तो समुद्री शैवाल किस हेलोजन का मुख्य स्रोत है, तो आयोडीन का। क्वेश्चन नंबर 5 है, टायर के धागे बनाने में प्रयुक्त बहुलक का क्या नाम है, तो उसको नायलॉन 6 कहते हैं, ठीक है दोस्तों। अब क्वेश्चन नंबर 4 की ओर चलें तो सही जोड़ी बनाना है, खंड अ को खंड ब से मैच करना है। जैसे ठोस CO2 तो आणविक क्रिस्टल, दुर्लभ मृदा तत्व तो F block तत्व, द्वितंतुर लिगेंड तो ये है C2O4 to the power -2, option number E. Hinsberg अभिकर्मक तो ये है C6H5SO2Cl, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 है सूखा रोग, तो ये विटामिन D, ठीक है दोस्तों। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, और बिना किसी स्ट्रेस के, बिना किसी टेंशन के आपको तैयारी करना है, क्योंकि आपका पेपर अच्छा जाएगा। हमने साल भर से पढ़ाई की थी, हालांकि बीच में थोड़े से जो लिंक है वो टूट गई थी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास पर्याप्त समय है। हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे तो आप अच्छे नंबर लेकर आएंगे, ऐसी उम्मीद मैं रखता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो अपना ध्यान रखें, अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें, घर पर रहें और बहुत अच्छे से तैयारी करें। किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी हो तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं। हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you very much.